Hello everyone, welcome to cooking with Rupali. बस देख के ही मुँह में पानी आ जाएगा। ऐसी बनी है गाजर मटर की मसालेदार सब्ज़ी। बर्तन में डालेंगे एक चम्मच राई का तेल, यानी कि मस्टर्ड ऑयल। हमने यहाँ पे आधा कप धनिया लिया है। इसमें थोड़े से धनिया के डंठल भी है। डंठल डालने की वजह से बहुत अच्छी खुशबू और स्वाद आता है। चुटकी भर हींग और आधा चम्मच लहसुन की पेस्ट है। बढ़िया से इसे सौते कर लेते हैं ताकि इसका कच्चापन पूरी तरीके से निकल जाए। एक कप मटर और गाजर मिक्स करके लिए हैं। इन्हें डाल के 40 से 50 सेकेंड तक भून लेते हैं। अब इसमें एक से डेढ़ चम्मच पानी डाल लेते हैं। स्वाद के हिसाब से नमक डालेंगे। अब ढक्कन रखकर तीन से चार मिनट के लिए हमें इसे पका लेना है। चार मिनट हो गए हैं। इस सब्ज़ी को पकने के लिए बिल्कुल भी ज़्यादा समय नहीं लगता है। हमने यहाँ पे एक हरी मिर्च को छोटे टुकड़ों में काट लिया है। मसालों में लिया है आधा चम्मच हल्दी पाउडर और दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च का इस्तेमाल यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा करेंगे ताकि हमारी सब्ज़ी चटपटी बने। गाजर और मटर स्वाद में थोड़े से मीठे रहते हैं, इसलिए इस सब्ज़ी में हम लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल थोड़ा सा ज़्यादा करेंगे। एक मीडियम साइज़ टमाटर को लंबे टुकड़ों में काट लिया है। हमने यहाँ पे प्याज की पेस्ट बनाई है। प्याज को सबसे पहले हमने फ्राई कर लिया और मिक्सर में पीस लिया है, तो दो चम्मच इसके भी डाल लेते हैं। फ्राई किए हुए प्याज की पेस्ट डालने की वजह से सब्ज़ी को बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है और ग्रेवी भी अच्छे से बनती है। तो फिर चलिए अब इसे मिक्स करके हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। ढक्कन रखकर तीन से चार मिनट के लिए फिर से एक बार पका लेते हैं। अगर आपको सब्ज़ी सूखी लगे तो बीच में थोड़ा सा पानी और डालें। सब्ज़ी को दो मिनट हुए हैं, देखिए बहुत ही अच्छी दिख रही है। हमने यहाँ पे थोड़ा सा पानी बीच में ऐड किया था। सब्ज़ी हमारी ऑलमोस्ट पक गई है। अब एक चम्मच वेजिटेबल मसाला डालते हैं। मैंने यहाँ पे ईस्टर्न का वेजिटेबल मसाला इस्तेमाल किया है। गर्मा गर्म मटर गाजर की सब्ज़ी पूरी, राइस या फिर रोटी के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। आई होप फूडीज आप सभी को आज की ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और उसी के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक और रेसिपी के साथ। तब तक के लिए सी यू एंड बाय.